दोस्तों, आज की tips एंड tricks ऐसे हैं जिनसे आपका ढेर सारा पैसा बचेगा, साथ ही आपकी ढेर सारी बचत भी होने वाली है, क्योंकि ये tips हैं कबाड़ से जुगाड़ वाले जो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएँगे। एक से बढ़कर एक टिप है, इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और पूरा देखिएगा। हेलो दोस्तों, मैं हूँ प्रतिभा और स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आपका अपने चैनल vardan pakwan में। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आज का पहला टिप है मेरा यहाँ पर हरी सब्जी को लेकर। दोस्तों, हम क्या करते हैं, मार्केट से सब्जी लेकर आते हैं और ऐसे ही इनको फ्रिज में रख देते हैं और क्या होता है, ये इस तरह से गलना, सड़ना या पकना शुरू हो जाती है। यहाँ पर देखिए इस तरह से। लेकिन क्या होता है ना, कुछ लोग तो इसको साफ करके अच्छे से रखते हैं, लेकिन कई लोग जल्दबाजी में ऐसे ही इसको फ्रिज के अंदर डाल देते हैं। जैसे मुझे कई बार जल्दबाजी होती है, मैं लाकर सीधा इसको फ्रिज के अंदर डाल देती हूँ। तो देखिए, एक छोटा सा अगर आप काम कर लेंगे ना तो ये परेशानी आपको नहीं होगी। अभी देखिए आपको क्या करना है, जो भी इस तरह से पॉलीथीन के अंदर सब्जियां हों, जब भी आप इसको फ्रिज के अंदर रखें दोस्तों, आपको क्या करना है, इस तरह से एक नाइफ ले लेना है और ये जो पॉलीथीन में हमारी सब्जी है ना, इस पे इस तरह से कट लगा देना है। ये देखिए, तो आप इस तरह से छोटे-छोटे से होल बना दोगे ना इस पॉलीथीन के अंदर, तो क्या होगा, जो इसके अंदर एयर है वो ना बाहर निकलती रहेगी, तो जिससे आपकी जो सब्जियां हैं दोस्तों बिल्कुल भी सड़ेंगी गलेंगी नहीं और ना ही पकेंगी। ये दोस्तों मेरा आजमाया हुआ बहुत ही बढ़िया सा ट्रिक है, आप भी यूज करके जरूर देखिएगा। अगर आप भी इनको साफ करके नहीं रख पाते हैं, जब भी काटते हैं तभी साफ करते हैं, तो ये ट्रिक आपके बहुत ही ज्यादा काम आने वाला है। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से मैंने क्या किया, इसमें होल बना दिए हैं और होल बनाने के बाद अब मैं इसको किसी भी डब्बे वगैरह में रखकर दोस्तों अच्छे से फ्रिज के अंदर रख दूंगी। जब भी मुझे चाहिए होगा बस इसमें से निकालूंगी और धुलकर साफ करके बना लूंगी। मतलब आपके फ्रिज में जो सब्जियां रखे रखे पॉलिथीन के अंदर गल जाती हैं, सड़ जाती हैं, उसका झंझट खत्म। तो चलिए दोस्तों, अभी देख लेते हैं अपना अगला टिप। दोस्तों अगला टिप है मेरा यहाँ पर हैंड वॉश को लेकर। हैंड वॉश तो हम सभी के घर में होता है, लेकिन जिस घर में छोटे बच्चे होते हैं ना दोस्तों, उसमें बड़ी ही दिक्कत होती है। इस तरह से हम हैंड वॉश निकालते हैं, खासकर छोटे बच्चे तो ढेर सारा वो निकलता है और बार बार बच्चों को आदत होती है हैंड वॉश करने की, और दो ही तीन दिन के अंदर वो क्या ना आधी बोतल से ज्यादा खराब कर देते हैं। या कभी हमें ही चाहिए होता है तो हम सोचते हैं कि थोड़ा सा निकले, लेकिन इस तरह से दबाने से ढेर सारा निकल के आता है। तो आप क्या कीजिए ना, इस तरह से एक रबड़ बैंड ले लीजिए और रबड़ बैंड को आपको यहाँ पर देखिए इसको इस तरह से लगा देना है। ठीक है, इससे क्या फायदा होने वाला है दोस्तों वो आपको अभी पता चल जाएगा। ये देखिए मैंने इसको इस तरह से अच्छे से लगा दिया है। अभी दोस्तों जब भी आपको हैंड वॉश निकालना होगा ना, ये देखिए बिल्कुल थोड़ा सा ही निकलेगा, मतलब जितना आपको जरूरत है ना बस उतना ही निकलने वाला है। और दोस्तों अगर आपको ज्यादा चाहिए तो दोबारा फिर से इस तरह से निकाल लीजिए। मतलब इससे जो हैंड वॉश होता है ना वो आपका लिमिटेड ही निकलेगा, ज्यादा नहीं निकलेगा और इससे आपका जो हैंड वॉश है जल्दी खत्म भी नहीं होगा। खासकर छोटे बच्चे जिनके घर में है ना, उनके लिए बहुत ही यूजफुल ट्रिक है दोस्तों, आप इसको यूज करके जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों अपना अगला टिप भी देख लेते हैं।
दोस्तों, सबसे ज़्यादा गुस्सा हमें तब आता है जब हमें टेप की ज़रूरत होती है और इसका जो छोर है वो हम ढूंढते हैं और नहीं मिलता है। मेरे साथ तो कई बार ऐसा होता है और कई सारे लोगों के साथ भी ये होता होगा। तो इसके लिए एक बहुत ही बढ़िया सा मैं टिप बता रही हूँ जिससे आपको ना ये प्रॉब्लम कभी भी फेस नहीं करनी पड़ेगी। अभी दोस्तों देखिए, जैसे मुझे इतना टेप चाहिए तो इतना टेप मैं इसको इस तरह से कट करके निकाल लेती हूँ। अभी देखिए जो बचा हुआ है इसको मैं क्या करूँ, अगर मैं इसको डायरेक्ट ऐसे ही चिपका दूँगी दोस्तों तो दोबारा फिर से जब मुझे चाहिए होगा ना तो ये मुझे मिलने वाला नहीं है। तो मैं क्या करने वाली हूँ, देखिए इसका जो एक सिरा है, मतलब एक कोना है, इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इस तरह से फोल्ड कर देंगे। ये देख रहे हैं आप, इस तरह से फोल्ड करने से क्या होगा दोस्तों, जब हम इसको इस तरह से चिपका देंगे तो नीचे से ये पलट जाएगा और अच्छे से चिपक जाएगा। अब आपको कभी भी इसको खोजना होना तो आप देख सकते हैं यहाँ सिलवट है और पूरे टेप में आपको कहीं भी सिलवट दिखाई नहीं देगी। तो इससे बहुत आसानी से आपको जब भी इसका छोर ढूंढना होगा ना, बड़े ही आराम से आपको मिल जाएगा, ज्यादा आपको मशक्कत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए, ठीक है, आपको अच्छे से दिख रहा होगा कि इसको हमने यहाँ पर लौटा है और पूरा टेप बिल्कुल प्लेन है। इससे दोस्तों हमें बहुत ही जल्दी से अंदाजा हो जाता है कि हमारा जो टेप का छोर है वो यहाँ पर है। ये देखिए, इस तरह से आपको जब भी यूज करना है इसमें से निकाल लीजिए। या फिर दोस्तों आप एक काम और कर सकते हैं, आप ना इसको पूरा ही फोल्ड कर सकते हैं। ये देखिए कुछ इस तरह से, जब आप इस तरह से फोल्ड कर लोगे ना तभी आपको टेप बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। तो इन दोनों में से जो भी ट्रिक आपको अच्छी लगे ना आप यूज कर सकते हैं। आई होप दोनों अच्छी लगी होंगी। तो कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर से बताइएगा कि इन दोनों में से कौन सी ट्रिक आपको अच्छी लगी है। चलिए फ्रेंड्स, अब देख लेते हैं अपना अगला ट्रिक। दोस्तों क्लेचर तो हम सभी के घर में होते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है हम इसे बालों में लगाकर लेट जाते हैं और ये टूट जाते हैं, या फिर हमारा पैर इस पे पड़ जाता है तब ये टूट जाते हैं। तो हम क्या करते हैं, इसको फेंक देते हैं। तो कभी भी इस तरह के जो टूटे हुए क्लेचर हैं उन्हें फेंकिए मत, बल्कि आप ना इनसे बहुत अच्छे से जुगाड़ कर सकते हैं। तो दो जुगाड़ मैं आपके साथ इसका शेयर करूँगी जो आपको काफी पसंद आने वाले हैं। तो चलिए दिखाती हूँ। अभी दोस्तों पहले जुगाड़ में देखिए हमारे पास प्रेस होती है और इसकी जो वायर होती है आपने देखा ही होगा, इसको करने के बाद हम ऐसे ही छोड़ देते हैं और ऐसे ही ये पड़ी रहती है। तो दोस्तों इसको रखने के लिए आप क्लेचर का इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले इसकी जो वायर है इसको अच्छे से आप इकट्ठा कर लीजिए। और दोस्तों इसके बाद कोई भी क्लेचर जिसका यूज आप ना करते हो, पुराना हो गया हो या उसका एक दांत टूट गया हो, तो इस तरह से आप ना इसको इकट्ठा करने के हिसाब से उसको यूज कर सकते हैं। ये देखिए अच्छे से यहाँ पर फिट हो जाता है और हमारी जो वायर है वो भी इधर उधर फैली हुई बिल्कुल भी नहीं लगती है। तो चलिए ये तो पहला यूज हो गया, दूसरा भी देख लेते हैं। अभी दोस्तों मैंने लिया है यहाँ पर एक डबल टेप और इसको मैं ना इस तरह से कट कर लूँगी। कट करने के बाद दोस्तों मैं इसका कैसे यूज़ करने वाली हूँ क्लेचर पे, ये देख लीजिए। तो इस तरह से आप चाहे कोई फेविक्विक भी ले सकते हो या फिर इस तरह का डबल टेप भी ले सकते हो और जो आपका क्लेचर है ना, यहाँ पर आपको अच्छे से इसको फिक्स कर देना है। और इसके बाद दोस्तों आप इसको लगा दीजिए अपनी अलमीरा में कहीं भी ड्रेसिंग टेबल के पास और इस तरह से अपने जो नेकलेस वगैरह है या माला वगैरह है, जो भी आपके पास चैन वगैरह है ना, उनको आप बहुत आसानी से अरेंज कर सकते हैं।
तो दोस्तों ये कबाड़।
कबाड़ से जुगाड़ वाला आइडिया आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। पसंद आया हो तो ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो कल फिर से मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। आज की वीडियो का मैं यहीं पे एंड करती हूँ। तो जुड़े रहिएगा इस तरह के यूजफुल टिप्स एंड ट्रिक्स देखने के लिए vardan pakwan से। और दोस्तों आज का ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका प्यार और साथ इसी तरह से बनाए रखिएगा। Bye bye everyone and thanks for watching. Bye bye.